Spouse open work permit के लिए अगर कोई एप्लीकेंट अप्लाई करना चाहता है Canada में तो उसको कितनी प्रोसेसिंग फीस पे करनी चाहिए? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेंट ऐसे हैं जिन्होंने हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि सर हमने एक लाख दो लाख तक का अपना प्रोसेसिंग फीस पे किया है सिर्फ Canada spouse open work permit की फाइल के लिए और सिंगल एप्लीकेंट के लिए। जहां पर मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि Canada spouse open work permit की प्रोसेसिंग फीस जो एक कंसल्टेंट चार्ज करता है वो जस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होनी चाहिए। अगर इससे कम में कोई अप्लाई करता है तो आप कहीं से भी अप्लाई करवा लीजिए। अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा कोई प्रोसेसिंग फीस आपसे मांग रहा है तो किसी को नहीं देनी। आपकी एम्बेसी फीस और बायोमेट्रिक तीन सौ चालीस डॉलर है, मेडिकल का आपका फाइव टू सिक्स थाउजेंड आएगा और प्रोसेसिंग फीस मिलाकर पच्चीस हज़ार, टोटल कॉस्ट आपका चालीस से पचास हज़ार में आपका टोटल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा सिंगल एप्लीकेंट का spouse open work permit के लिए। नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर लीजिए, पूरा प्रोसेस आपके साथ एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। Thank you so much.